प्यारे दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो हम लोग स्टडी कर रहे हैं इकोनॉमिक्स के चैप्टर नंबर फाइव यानी कि फॉर्म्स ऑफ मार्केट की, और इसमें हमारे कितने लेक्चर्स कंप्लीट हो चुके हैं दोस्तों? चार लेक्चर्स हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। हम लोग क्या-क्या देख चुके हैं? तो हम लोगों ने इंट्रोडक्शन, डेफिनेशन ये सब कुछ बहुत अच्छे से समझ लिया है, और मार्केट का classification on the basis of place और on the basis of time ये भी हमने देख लिया है दोस्तों। इसके अलावा जो इम्परफेक्ट ये, ये जो कंपटीशन होता है बच्चे, है ना, कंपटीशन के बेसिस पे जो मार्केट का क्लासिफिकेशन किया गया है, इसमें ए हमारा क्या था, परफेक्ट कंपटीशन, इसको भी हमने समझ लिया है, इसके फीचर्स को भी हमने देख लिया है दोस्तों। और इसको आप इंपॉर्टेंट मार्क करना और अच्छे से इसको पढ़ लेना, याद करके जाना सारे पॉइंट्स को, ठीक है। फिर अब हम यहाँ पे बात करने वाले हैं दोस्तों इम्परफेक्ट कॉम्पिटिशन की। तो इम्परफेक्ट कॉम्पिटिशन में हमें तीन मार्केट्स के बारे में पढ़ना है। एक तो आ जाता है हमारा monopoly, दूसरा है बच्चे ओलिगोपॉली, तीसरा है मोनोपोलिस्टिक कॉम्पिटिशन, ठीक है। अब यहाँ पर इस lecture नंबर फाइव में हम क्या देखने वाले हैं, तो हम लोग जानेंगे दोस्तों monopoly के बारे में, इसका मीनिंग, डेफिनेशन, फीचर्स वगैरह सब कुछ हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए आपको आ जाना है आपके पेज नंबर अड़तालीस पर, ठीक है। पेज नंबर अड़तालीस पे आ जाइएगा। यहाँ पर बताया गया है monopoly के बारे में। तो शुरुआत कहाँ से करेंगे, मीनिंग एंड डेफिनेशन से। तो चलिए समझते हैं कि monopoly का मतलब क्या होता है। तो देखो भाई, the term monopoly derive from the Greek word. ये कहाँ से डिराइव किया गया है बच्चों, ग्रीक वर्ड, ठीक है। मोनो जिसका मतलब क्या होता है बच्चे, सिंगल, ठीक है। मोनो मीन्स सिंगल और पॉली मीन्स क्या होता है बच्चे, सेलर। Monopoly को कहाँ से डिराइव किया गया है, ग्रीक वर्ड, ठीक है। मोनो मीन्स क्या होता है बच्चे, सिंगल। ये जो मोनो आप देख रहे हो ना, इसका मतलब होता है मोनो, मोनो, ठीक है। ये रुको, मोनो का मतलब होता है भाई सिंगल, और पॉली यानी क्या होता है, सेलर। यानी कि ये ऐसा मार्केट है जहां पे सेलर कितने होते हैं, only one seller is there, बस यहाँ पे एक ही सेलर होता है, बाकी बायर्स तो होते हैं ज्यादा, राइट। तो monopoly क्या है बच्चे, ये एक ऐसा मार्केट है जहां पर there is only one seller who controls the entire market supply for a product which has no close substitute. अब क्योंकि यहाँ पे एक ही सेलर होता है, सिंगल सेलर होता है, जो क्या करता है, जो पूरे मार्केट की सप्लाई को कंट्रोल करता है। सारी कंट्रोल किसके हाथों में होती है, इसी सिंगल सेलर के हाथों में होता है सारा के सारा कंट्रोल। यानी सिंपल सी बात है भाई, देखो जो हमारा परफेक्ट कंपटीशन था उसमें हमने देखा था large number of buyers and large number of sellers, लेकिन monopoly में ऐसा नहीं होता है। यहाँ पे बस ओनली वन सेलर होता है, बाकी बायर्स तो ज्यादा होते हैं लेकिन सेलर्स यहाँ पे बस एक ही होता है, only one seller is there. तो ऐसे टाइप के मार्केट को हम कहेंगे बच्चे monopoly, ठीक है। जैसे आपको एग्जाम्पल बताऊं monopoly का, चलो एक एग्जाम्पल बताती हूँ रेलवे का, ठीक है। अब जो रेलवे है दोस्तों, आप बताओ रेलवे का कुछ सब्स्टिट्यूट है क्या? नहीं ना। अगर दूसरे प्रोडक्ट देखें हम लोग तो उसका सब्स्टिट्यूट होता है, बट रेलवे का नहीं होता है। तो यहाँ पे वही बोला था ना कि जिसका दूर दूर तक क्लोज सब्स्टिट्यूट हमें देखने नहीं मिलता है, और रेलवे क्या है, monopoly. अगर रेलवे ने टिकट बढ़ाया या फिर घटाया तो हमें वही लेना पड़ेगा। अब हमारे पास कुछ रास्ता नहीं है कि हम ये, ये ट्रेन छोड़ करके, मतलब ये रेलवे को छोड़ करके कुछ और चीज़ को अपनाएं, ऐसा कुछ हमारे पास रास्ता नहीं है, ठीक है ना। तो रेलवे को हम लोग monopoly में काउंट कर सकते हैं, बराबर समझ में आ गया। अब देखो भाई यहाँ पे हम देखते हैं डेफिनेशन जो दिया है हमारे ई एच चैम्बरलिन ने। क्या कहते हैं monopoly के बारे में, समझेंगे जरा ध्यान से। Monopoly refers to a single firm which has control over the supply of a product which has no close substitute. यही बात उन्होंने बोल दी है जो ऊपर हमने देखा था कि monopoly जो है दोस्तों ये क्या है, ये सिंगल फर्म है जो क्या करता है, कंट्रोल करता है over the supply of a product, मतलब जो प्रोडक्ट की सप्लाई है उसको वो कंट्रोल करता है और उस प्रोडक्ट का नो क्लोज सब्सटीट्यूट, कुछ क्लोज सब्सटीट्यूट होता नहीं है, ठीक है। तो ये है बच्चे इसका डेफिनेशन एंड ये था मीनिंग, अच्छे से देख लेना आप लोग, ठीक है। अब यहाँ पे हम बात करते हैं दोस्तों फीचर्स की, features ऑफ monopoly market. आओ भाई कितने फीचर्स हम देखने वाले हैं, तो टोटल यहाँ पे फीचर्स है सेवन और बहुत ही सिंपल सिंपल है, बस आपको पॉइंट्स याद करने हैं, एक्सप्लेनेशन खुद से भी लिख सकते हो। सबसे पहला फीचर यहाँ पे क्या हो सकता है, चलो बताओ आप लोग ही बताएँगे। पहला फीचर क्या होता है, सिंगल सेलर, ठीक है। क्या हो सकता है, सिंगल सेलर। तो देखो आंसर कैसे लिख, मतलब कैसे लिखोगे आपको बता देती हूँ जरा, आप ना ऐसे लिखना, रुको थोड़ा सा मैं आपको इधर, मान लीजिए आपने एक लाइन खींची, ऐसे करके थोड़ा चार्ट वगैरह बना करके लिखा करो, बहुत अच्छे मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। देखो इसमें हमारा सबसे पहला फीचर कौन सा था, मैं इधर लिख रही हूँ। पहला फीचर है दोस्तों हमारा सिंगल सेलर, ठीक है। देखो monopoly के मार्केट में क्या होता है, हम लोगों ने इसके मीनिंग में ही देख लिया था, मोनो मीन्स सिंगल, पॉली यानी सेलर, यानी जिस मार्केट में सिंगल सेलर होता है उस मार्केट को हम कहते हैं monopoly. यानी कि monopoly में कितने सेलर्स होते हैं बच्चे, only one seller is there. तो देखो यहाँ पे इसका एक्सप्लेनेशन क्या लिखा हुआ है, in monopoly there is no competition as there is only one single producer और seller of the product, but the number of buyers is large. यानी कहने का मतलब क्या है, कहने का मतलब सीधा सा है कि जब आप सोचिए कि जब सिंगल सेलर है यानी बेचने वाला बस एक ही है, तो कंपटीशन तो यहाँ पे होगा ही नहीं, है ना। एक ही सेलर है भाई, मतलब एक सेलर ऐसा है जिसके पास वो प्रोडक्ट मिल रहा है और वो प्रोडक्ट किसी और के पास अवेलेबल है ही नहीं, तो यहाँ पे कंपटीशन का तो सवाल ही नहीं उठता है। तो वही बोला गया है कि there is no competition as there is, क्यों कंपटीशन नहीं है, because बस यहाँ पे एक ही सेलर है, है ना। समझ में आया आप सभी लोगों को। लेकिन यहाँ पर देखिएगा जो हमारे बायर्स है ना वो कैसे होते हैं दोस्तों, लार्ज होते हैं। सेलर तो एक होता है लेकिन इसमें बायर्स क्या होते हैं, ज्यादा होते हैं। तो ये हो गया आपका पहला फीचर, याद रखिएगा। सेकेंड फीचर यहाँ पर क्या है दोस्तों, नो क्लोज सब्सटीट्यूट। अब क्योंकि यहाँ पे एक ही सेलर है, एक ही प्रोड्यूसर है, तो यहाँ पे सब्सटीट्यूट कैसे, अ, यहाँ पे अवेलेबल रहेगा, ठीक है। तो दूसरा जो पॉइंट है आप इसमें क्या लिख सकते हो कि नो क्लोज सब्सटीट्यूट, ठीक है, सब्सटीट्यूट यहाँ पे नहीं होता है, ठीक है दोस्तों। तो चलो इसका एक्सप्लेनेशन हम देखेंगे, क्या लिखा है इसमें कि there are no close substitute for the product of the monopolist, है ना। कुछ क्योंकि कॉम्पिटिटर्स ही नहीं है ना, जब कॉम्पिटिटर्स नहीं है तो उस टाइप का प्रोडक्ट कैसे लेकर के आएँगे मार्केट में, इसीलिए यहाँ पे कुछ भी सब्सटीट्यूट हमें देखने मिलता नहीं है। देयरफॉर क्या होता है, बायर्स have no choice, यानी कि जो बायर्स होते हैं ना, जो खरीदार होते हैं, उनके पास कोई चॉइस नहीं होती है, ठीक है। लेना है तो लो वरना घर पे जाओ, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। अगर तुमको चाहिए तो यही लेना पड़ेगा, वरना भाई जाओ आप घर पे। तो बायर्स के पास कोई चॉइस नहीं होता है, they have to either buy the product from the monopolist और गो विदाउट it, है ना। चाहो तो सामान खरीदो या फिर जाओ बिना सामान लिए ही। The cross elasticity of demand for His product is either for his product is either zero और नेगेटिव। अब देखो दोस्तों, हम लोगों ने क्रॉस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड भी पढ़ा था। क्रॉस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड क्या होता है कि अगर एक, एक प्रोडक्ट के खरीदने से दूसरे प्रोडक्ट के ऊपर असर पड़ता है दोस्तों, तो इसको हम क्या कहते हैं, क्रॉस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड कहते हैं, ठीक है। अब क्योंकि इसमें सब्स्टिट्यूट ही अवेलेबल नहीं है तो बताओ यहाँ पे क्रॉस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड कुछ होगा क्या? कुछ नहीं होगा। अगर आप वो सामान खरीद रहे हो या फिर नहीं खरीद रहे हो तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला दूसरे प्रोडक्ट के ऊपर, ठीक है। इसीलिए बोला गया है कि यहाँ पर जो क्रॉस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड है दोस्तों, ये कैसा होता है, जीरो या फिर नेगेटिव होता है। तो दूसरा पॉइंट क्लियर है, यहाँ पे सब्स्टिट्यूट अवेलेबल नहीं होता है, ठीक है। नेक्स्ट है इसमें कि बैरियर्स टू एंट्री, एंट्री पर बैरियर होता है भाई, कोई भी इस मार्केट में आसानी से एंट्री नहीं मार सकता, ठीक है। तो बैरियर्स टू एंट्री, ठीक है, अगर आप ये मार्केट में एंटर करना चाहते हो तो भाई आपको बहुत सारे कंडीशंस को फुलफिल करना पड़ेगा और फिर भी शायद ही आप एंटर कर पाओगे, यानी इसमें एंट्री करना आसान नहीं होता है। जैसे हमारा परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में था, free entry and free exit, आपको मार्केट में जाना है तो जाओ, बाहर निकलना है तो निकल जाओ विदाउट टेंशन, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। लेकिन इसके लिए आपको मतलब इसमें एंट्री आसान नहीं होती है। तो entry of the rivals is restricted due to legal, natural, technological barriers which do not allow the competitors to enter the market. यानी कि जो आपके कॉम्पिटिटर्स हैं, राइवल्स यानी क्या, वही जो आपके कॉम्पिटिटर्स हैं वो मार्केट में एंटर नहीं कर सकते, ठीक है, because बहुत सारे रीजन है। Why? Due to legal, natural, क्योंकि अगर वो एंट्री करना चाहते हैं तो बहुत सारे लीगल जो प्रोविजंस होते हैं उनको पूरा करना पड़ेगा, ठीक है। नेचुरल कंडीशंस हैं, टेक्नोलॉजिकल बैरियर्स भी यहाँ पर आ जाते हैं, ठीक है ना दोस्तों। तो इसीलिए कॉम्पिटिटर्स जो है वो आपको मार्केट में देखने मिलेंगे नहीं, वो अलाउ होते ही नहीं है हमारे monopoly वाले मार्केट में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे fourth point is complete control over the market supply. अब क्योंकि ये सिंगल सेलर है, एक ही है, इकलौता है, तो कंप्लीट कंट्रोल है पूरे मार्केट सप्लाई के ऊपर। तो यहाँ पे जो चौथा आपका पॉइंट है ना दोस्तों, वो क्या होने वाला है कि कंप्लीट कंट्रोल, पूरा यहाँ पे लिख लेना, complete control over the market supply. Market supply के ऊपर पूरा कंट्रोल होता है क्योंकि सिंगल सेलर है। तो the monopolist has complete hold over the market, he is the sole producer और सेलर ऑफ the product. वो अकेला ही है प्रोडक्ट का प्रोड्यूसर और सेलर, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पे प्राइस मेकर। अब जैसे कि परफेक्ट कॉम्पिटिटिव मार्केट में हमने देखा था दोस्तों कि वहाँ पे क्या होता है कि जो हमारा सेलर होता है ना वो प्राइस टेकर होता है, प्राइस मेकर नहीं होता है, वो अपने मन से प्राइस डिसाइड नहीं कर सकता है। लेकिन monopoly में ये एक इकलौता है। जैसे मान लीजिए रेलवे, अब रेलवे जो है वो टिकट के दाम बढ़ा भी सकती है, घटा भी सकती है, उसको किसी अपने कॉम्पिटिटर को देखने की जरूरत है नहीं, क्योंकि कॉम्पिटिटर तो है ही नहीं, है ना। तो वो अपने हिसाब से टिकट के दाम बढ़ाए या फिर घटाए, ठीक है, उनकी मर्जी। यानी कि यहाँ पर हम क्या कह सकते हैं कि ये होते हैं प्राइस मेकर्स, प्राइस बनाने वाले, प्राइस टेकर्स नहीं होते बल्कि प्राइस मेकर्स होते हैं भाई, ध्यान रखिएगा। तो जो मोनोपोलिस्ट है दोस्तों ये फिक्स कर सकता है अपने प्रोडक्ट का price, because why, as he controls the whole market supply, ये पूरे मार्केट सप्लाई को क्लो-, अ, क्या करता है, कंट्रोल करता है। सो मोनोपोलिस्ट क्या है दोस्तों, he is a price maker not a price taker, ठीक है।
नेक्स्ट है यहाँ पे प्राइस डिस्क्रिमिनेशन। अब लो भैया, ये है प्राइस मेकर, तो प्राइस डिस्क्रिमिनेशन भी कर सकते हैं, यानी भेदभाव भी कर सकते हैं। जैसे रेलवे के टिकट का ही आप ले लो, हम देखते हैं ना कि जैसे जो एडल्ट होते हैं उनका टिकट का प्राइस ज़्यादा होता है, जो छोटे बच्चे होते हैं, ठीक है, उनका छोटे बच्चे रहेंगे, एकदम छोटे बच्चे पाँच साल से भी कम के, तो उनका तो टिकट ही नहीं लगता है, फ्री में वो जा, जा, मतलब जा सकते हैं, आ सकते हैं। और जो थोड़े से बड़े रहते हैं, ऐसा भी मैंने सुना है कि हाफ टिकट लगता है, यानी जो वैसे ही जो हमारे बूढ़े लोग हैं, या फिर मैं आपको बताती हूँ जो कॉलेज स्टूडेंट होते हैं, राइट, अगर वो ट्रेन से ट्रैवल कर रहे होते हैं तो उनको क्या होता है ना, कंसेशन मिलता है, यानी फ्री में ही वो क्या कर सकते हैं बच्चे, यात्रा कर सकते हैं ट्रेन में, ठीक है। तो अब ट्रेन जो है, यानी जो रेलवे है, वो उनकी मर्जी है कि जो स्टूडेंट है उनको फ्री में ही आने जाने के लिए दे रहे हैं, और जो काम करने वाले लोग हैं उनसे वो टिकट वसूल कर रहे हैं, उनकी मर्जी, वो प्राइस डिस्क्रिमिनेशन यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। बात समझ में आई? प्राइस डिस्क्रिमिनेशन का मतलब सीधा सा यही होता है कि मैं आपके दुकान पर गई, आपने मेरे को दूसरा भाव बताया, ठीक है, दूसरा कोई गया तो उसको आप, आप किसी और भाव में सामान दे रहे हो, कोई तीसरा गया तो उसको आप दूसरे भाव में दे रहे हो, यानी कि प्राइस डिस्क्रिमिनेशन यहाँ पर हो रहा है। तो monopoly में आपको ये चीज़ देखने के लिए मिल सकती है, और सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है भैया रेलवे का, ठीक है, ध्यान रखना। For example students and senior citizen, देखो स्टूडेंट्स और जो सीनियर सिटीजन होते हैं दोस्तों, are provided railway tickets at concessional rates, मतलब कंसेशन पे उनको क्या मिलते हैं, टिकट्स मिलते हैं, राइट। जैसे कि मैं आपको बताती हूँ, अभी मान लीजिए कोई कॉलेज स्टूडेंट है, उसको रेलवे से क्या करना है, ट्रैवल करना है, बराबर। तो अगर वो सेकंड क्लास में जा रहा है तो समझो कि उसको पूरा फ्री है, बस उसको क्या करना पड़ेगा, वो पास बनवाना पड़ेगा, बताना पड़ेगा कि हाँ मैं कॉलेज स्टूडेंट हूँ, और वो कॉलेज से एक कंसेशन मिलता है, फिर जाके वो फ्री में यात्रा कर सकता है। लेकिन अगर वो फर्स्ट क्लास में यात्रा कर रहा है तो फिर उसको मतलब कुछ चार्जेस होते हैं, लेकिन चार्जेस भी वो कम होते हैं, अगर आप कंपेयर करोगे दूसरे लोगों से तो उनसे तो कम ही होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे रेलवे क्या कर रहे हैं, स्टूडेंट के साथ, आप समझो स्टूडेंट और जो दूसरे लोग हैं उनके साथ भेदभाव कहीं ना कहीं कर रहे हैं प्राइस को लेकर के, ठीक है। तो यही होता है हमारा monopoly market में। चलिए देखते हैं, देखिए monopolist being a price maker, he can he can charge different prices to different consumers for the same product. मतलब अब ये है भैया प्राइस मेकर, प्राइस मेकर नहीं, अपने मन से प्राइस डिसाइड कर सकता है, तो वो सेम प्रोडक्ट का डिफरेंट डिफरेंट कंज्यूमर से अलग अलग प्राइस जो है वो ले सकता है on the basis of time place. Thus price discrimination is an important feature of monopoly market. For example students and senior citizen are provided railway tickets at concessional rates, ठीक है। ये है आपका नेक्स्ट वन, यानी कि सिक्स्थ वन क्या है, प्राइस, रुको, अरे फिफ्थ वाला मैंने नहीं लिखा क्या, फिफ्थ वाला क्या था हमारा, प्राइस मेकर। ओके जी, यहाँ पे पांचवा लिख लेना प्राइस मेकर। फिर छठवा क्या था, प्राइस डिस्क्रिमिनेशन और सेवेंथ वन क्या है दोस्तों? चलो मैं आपको दिखाती हूँ। सेवेंथ वन है no distinction between firms and industry यानी कि इसमें फर्म और इंडस्ट्री में कोई डिफरेंस नहीं होता है, कोई फ़र्क नहीं होता है। फर्म इंडस्ट्री दोनों क्या होते हैं? सेम होते हैं। A monopolist is the sole seller and producer of the product. A monopoly firm itself is an industry. अब क्योंकि यहाँ पे सिंगल सेलर है जो गुड्स को मतलब जो प्रोड्यूसर भी है सेलर भी है, गुड्स को प्रोड्यूस भी करता है, बेचता भी है, तो इसीलिए हम कह सकते हैं कि monopoly फर्म जो है itself is an industry, मतलब वो खुद में ही क्या है बच्चों, ये एक इंडस्ट्री है, ठीक है। क्लियर हुआ आप सभी लोगों को? तो ये था features ऑफ monopoly. कितने फीचर्स मैंने आपको बताए टोटल? यहाँ पे सेवन फीचर्स मैंने आपको बताए। चलो पहला वाला बताओ भाई, सिंगल सेलर है ना, एक ही सेलर होता है। दूसरा हमने देखा कि नो क्लोज सब्सटीट्यूट, इसका कोई सब्सटीट्यूट अवेलेबल नहीं है। तीसरी बात हमने क्या देखी, बैरियर टू एंट्री, एंट्री में बैरियर है भाई, बहुत सारे बैरियर्स हैं, आप एंट्री नहीं मार सकते, मतलब यहाँ पे कोई कॉम्पिटिटर जा ही नहीं सकता, अलाउड ही नहीं है। फोर्थ वन, फोर्थ वन हमने क्या देखा था दोस्तों कि complete control over the market supply, market supply पे पूरा कंट्रोल होता है उसी सिंगल सेलर का, एंड प्राइस मेकर होता है, not a price taker, ठीक है। एंड प्राइस डिस्क्रिमिनेशन, वो प्राइस डिस्क्र मतलब डिस्क्रिमिनेशन कर सकता है बहुत आसानी से, अलग-अलग लोगों से डिफरेंट डिफरेंट चार्ज कर सकता है for the same product. And last में हमने देखा था दोस्तों फर्म्स एंड इंडस्ट्री, इसमें क्या होते हैं, सेम टू सेम होते हैं, कोई डिफरेंस नहीं होता है, because ये प्रोड्यूसर्स भी होते हैं, सेलर्स भी होते हैं, तो सिंपल सी बात है फर्म एंड इंडस्ट्री क्या रहेंगे, सिमिलर ही रहेंगे, ठीक है। तो monopoly market का हमने डेफिनेशन देखा, मीनिंग देखा, फीचर्स देखा। अब उसके बाद हमें क्या पढ़ना है बच्चों, हमें पढ़ना है टाइप्स ऑफ monopoly. तो टाइप्स ऑफ monopoly हम लोग पढ़ेंगे हमारे अगले लेक्चर, यानी कि लेक्चर नंबर सिक्स में, ठीक है। अब तक हमारे फाइव लेक्चर्स हो चुके हैं, तो अगर आपने पिछले वीडियोस को नहीं देखे हैं तो वही प्लेलिस्ट में जाकर के देख लेना, सब कुछ पढ़ाया हुआ है, तो जाओ जाकर के देखो, ठीक है। और बस अपनी पढ़ाई को जारी रखो। बाकी और कुछ डाउट है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना। बाकी आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। सब लोग अपना ध्यान रखिए। Bye everyone.